व्रिटिश काल के पन्नों को पलटा जाए तो वर्ष अठारह सौ सत्तावन में क्रांति की आग मेरठ से शुरू हो चारों ओर सभी शहरों में फैल चुकी थी। ब्रिटिश सरकार की दमनकारी नीतियों के खिलाफ क्रांति की धमाकेदार गूंज शाहजहांपुर में सुनी जाने लगी थी। 9 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा छेड़े गए अंग्रेजों भारत छोड़ो अभियान शुरू हुआ। बुजुर्गों और किशोरों ने देश का झंडा ऊंचा करते हुए जेलें भरना शुरू कर दिया। पंडित अठारह सौ सत्तावन के गदर में मौलवी अहमदुल्ला शाह ने क्रांतिकारियों का नेतृत्व करते हुए अंग्रेजों को छक्का मारा था। 15 जून अठारह सौ सत्तावन को पुवाया के तत्कालीन राजा जगन्नाथ सिंह और उनके साथियों से तीन घंटे तक लड़ाई चली। इस दौरान मौलवी अपने दो साथियों के साथ शहीद हो गए। कहते हैं मौलवी अपने दोस्त राजा साहब से सहायता मांगने गए थे, लेकिन राजा साहब ने उन्हें गोली मार मार डाला। राजा के आदेश पर मौलवी का सिर कलम कर कपड़े से ढककर हाथी पर बैठकर शहर में तत्कालीन कलेक्टर जीपी मनी के आवास पर लाया गया, ताकि शहीद पर घोषित पचास हजार का इनाम लिया जा सके। मौलवी के सिर को कोतवाली गेट पर टांग दिया गया
ताकि शहर में दहशत बनाई जा सके। दिन 9 अगस्त 1925। सबक सिखाने हेतु पंडित राम प्रसाद बिस्मिल ने रणनीति तैयार की। आठ डाउन सवारी गाड़ी पर दस क्रांतिकारियों की टीम भेष बदलकर बैठ गई। लखनऊ से पहले काकोरी स्टेशन पर बिस्मिल के साथी अशफाक उल्ला खां, चंद्रशेखर आजाद, राजेंद्र लाहिनी, मुकुंदी लाल, मन्मथ नाथ गुप्त, बनवारी लाल, शचीन्द्र नाथ बख्शी, मुरारी लाल और कुंदन लाल ने ट्रेन रोककर भारी भरकम संदूक उतारकर खजाना लूट लिया।
इस कांड में शामिल और साजिश रचने के आरोप में बिस्मिल, अशफाक तथा रोशन को 19 दिसंबर 1927 को गोरखपुर, फैजाबाद व इलाहाबाद जेल में फांसी पर लटका दिया गया। इस अभियान में शामिल अन्य मन्नीलाल खन्ना, उनके भाई बसंत लाल खन्ना, मुन्नालाल गुप्ता, बाबूराम मुनीम, राम किशोर कपूर, ओम प्रकाश सिंह, विशंभर दयाल अवस्थी, श्याम सुंदर लाल, विवेकानंद, उमा देवी, श्याम सिंह बागी, गागीदीन, जानकी प्रसाद, नजीर खां, मुक्ता प्रसाद आदि पर मुकदमा चला और सजा सुनाई गई।
शहर के विधायक श्री सुरेश खन्ना जी के प्रयासों से शहर में एक भव्य शहीद स्मारक बनवाया, जिसमें काकोरी कांड में फांसी दिए जाने के बाद शहीद पम राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां और ठाकुर रोशन सिंह की प्रतिमाएं लगवाई गईं। इस खूबसूरत पार्क में मनोरंजन व सैर सपाटे की सभी सुविधाएं मौजूद हैं।
shahjahanpur stories में दूसरी दास्तां है अहमद यार खां की। नगर के रामताल रोड पर शहीद अहमद यार खां की स्थित मजार न केवल उनकी शहादत की मूक गवाह है, बल्कि उनकी जानबाजी की दास्तान सुना रही है।
अहमद यार खां इस दौरान तहसीलदार पद पर तैनात थे। उनके रग रग में देशभक्ति खोलने लगी। नतीजतन उन्होंने कैदियों को रिहा करवा दिया। अठारह में बिचपुरिया घाट पर ब्रिटिश सेना के खिलाफ क्रांतिकारियों द्वारा खोले गए मोर्चे में अहमद यार खां भी शामिल थे। कालिन कैंपबेल के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना ने 26 अप्रैल अठारह में विद्रोह को कुचलते हुए जलालाबाद में प्रवेश किया। अहमद यार खां समेत कई अन्य क्रांतिकारियों को अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण करना पड़ा। इसके बाद फिरंगियों ने अहमद यार खां को इसका दोषी मानते हुए बिना किसी सुनवाई 28 अप्रैल अठारह को नगर के बारह पत्थर चौराहे पर सार्वजनिक रूप से फांसी पर लटका दिया। अहमद उल्लाह शाह ने अठारह सौ सत्तावन के प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में अहम भूमिका निभाई थी। अंग्रेजों ने उनका सिर काट कोतवाली गेट पर लटका दिया ताकि इसे देख कोई बगावत करने की हिम्मत न कर सके। गुस्साए क्रांतिकारियों ने अंग्रेजों का कत्लेआम करना शुरू कर दिया। क्रांतिकारियों के डर अंग्रेजों ने घंटाघर रोड पर स्थित एक नवाब की कोठी में शरण ली, परंतु उग्र क्रांतिकारियों ने उस कोठी में आग लगा दी। इस प्रकार कोठी में छुपे सभी अंग्रेज मारे गए। ये कोठी आज जली कोठी के नाम से मशहूर है। मुल्क को गुलामी की जंजीरों से निजात दिलाने में शाहजहांपुर जिले में चच अठारह सौ सत्तावन क्रांति का गवाह है। क्रांतिकारियों ने योजनाबद्ध ढंग से रविवार को सुबह की प्रार्थना के वक्त अंग्रेज हाकिमों पर धावा बोल दिया। तत्कालीन कलेक्टर समेत ज्यादातर अंग्रेज अफसरों को दौड़ा दौड़ाकर मौत के घाट उतार दिया गया था। कैंट क्षेत्र में आग लगा दी गई। अंग्रेजों के घर व सरकारी खजाना लूटा गया। शहर को आजाद घोषित कर विजय जुलूस निकाला गया। इस हमले में जवाहर राय, नारायण पांडेय, रामाधीन, रामनारायण दुबे, शिवचरण, ननकू, गंगा दुबे, महादेव आदि शामिल थे। इसके बाद क्रांतिकारियों ने जेल से कैदियों को छुड़ा लिया। इसी दौरान शाहजहांपुर की प्रसिद्ध रोजा रम के संस्थापक जेपी केरू व ब्रांड को ग्रामीणों ने मार डाला। In our next video we will see as how Shahjahanpur have progressed after independence.